अखिर दुर्शकम के दो आरोपे के गरफतारी क्यों नहीं कर पा रही है पुलिस इस सवाल का जवाब मांगने आज जिला युवा कॉंग्रेस ने पुलिस अधिक्षक कारले पहुँची और एस पी को ग्यापन सौप का निता प्रतिपक्ष नराहें चंदेल के बैटे पलाज चंदेल के गरफतारी की मांग की है साथ ही मीडिया से चर्चा करते हुए नसुआ के ततकालिन जिला अधिक्ष अंकिस सिंग से सौधिया के गरफतारी नहीं होने पर भी सवाल उठाय है और आरोपियों की जल गरफतारी नहीं होने पर आंदोलन के चेताम नहीं दी है वहीं उप पुलिस अधिक्षक अनिल सोनी ने कहा कि पलाज चंदेल के खिलाब पिडित की शुकायत के आदार पर अपरात पंजिबत करने और DSP चंदर शेखर परमा के अगवाई में जांच टीम के अगटन करने का दावा किया और पलाज चंद के होने के संभावित इस्थानों में छापा मार कारवाई करने की जानकारे दी वही अनेस युवाई के जिला अध्यक्ष अंकिस सिंस सौधिया के खिलाब पिडित की शुकायत के आदार पर जांच और गरफतारी के प्रयास का दावा किया है युवा कॉंग्रेस के पतादिकारियों ने आज जाजगीर पुलिस के कारवलारी पर भी सवाल खड़ा कर दिया है युवा कॉंग्रेस के उपाद्यक्ष ने नेता प्रतिपक्ष के पुत्र के गरफतारी नहीं होने पुलिस को आड़े हातों लिया है बेरो रपोर्ट